बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Annie Fashion Point में आप सब देखने वालों को दिल से welcome करती हूँ। कैसे हैं आप सब?
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आस्तीन पर गुम सिलाई के साथ गोटा लेस लगाने की बहुत ही आसान ट्रिक शेयर कर रही हूँ। छोटी सी वीडियो है, बिना स्किप किए देखनी है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले आस्तीन पर लेस लगाने के लिए यहाँ पे मैंने आस्तीन की कटिंग कर ली है और एक पट्टी की आपने कटिंग करनी है जिसकी चौड़ाई आपने दो या डेढ़ इंच रखनी है और लंबाई आपने आस्तीन के मुताबिक रखनी है। तो आस्तीन की राइट साइड पर हम लेस को अटैच करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आपने आस्तीन को रखना है। आस्तीन की राइट साइड और लेस की राइट साइड इस तरह से मिलाते हुए आपने इस लेस को अटैच करना है। तो सबसे पहले लेस बिल्कुल सीधी लगाने के लिए आपने स्केल से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक लाइन ड्रॉ करनी है। ये देखिए इस तरह से हाफ इंच का फैब्रिक आपने छोड़ देना है और उसके बाद आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है और इस लाइन पर हम लेस को रख के अटैच करेंगे। अब आपने आस्तीन की राइट साइड पर ये देखिए इस तरह से लेस की राइट साइड रखते हुए बिल्कुल दरमियान में आपने सिलाई लगानी है इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल दरमियान में आपने सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे इस तरह से मैं आस्तीन पर सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए जो हमने लाइन ड्रॉ की थी हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, इस पर इस तरह से लेस को मैंने रख के ये देखिए आस्तीन के साथ अटैच कर लिया है और यहाँ पे सिलाई कंप्लीट हो गई है। ये देखिए बिल्कुल दरमियान में हमने सिलाई लगाई है। अब ये जो पट्टी हमने डेढ़ या दो इंच की कट की थी इसे हमने इस तरह से रखना है। ये देखिए नीचे की तरफ हम पट्टी को रखेंगे और इस तरह से लेस वाली सिलाई को बिल्कुल इस तरह से देखिए निशान लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से आपने पट्टी को नीचे की तरफ रखना है और लेस की सिलाई को दबाते हुए हमने इस पट्टी को आस्तीन के साथ अटैच करना है। तो ये देखिए जो सिलाई हमने लेस के लिए लगाई थी उस सिलाई के ऊपर ही हम इस तरह से सिलाई लगा के इस कपड़े को अटैच कर रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। एक्स्ट्रा फैब्रिक की मैं कटिंग कर दूंगी। अब आपने इस पट्टी को पलटा देना है आस्तीन की उलट साइड पे, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरीके से आपने कपड़े को अच्छी तरह से पलटा लेना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर करना है और उसके बाद आपने इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करना है और इस पर आपने सिलाई लगानी है। तो ये देखिए इस तरह से मैं सिलाई लगाऊंगी, कपड़े को इस तरह से फोल्ड करती जाऊंगी और सिलाई लगाती जाऊंगी। सिलाई लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप भी इसी तरीके से बहुत ही आसानी के साथ आस्तीन पर गुम सिलाई के साथ लेस लगा सकते हैं। तो देखिएगा अभी आप कितनी फिनिशिंग के साथ ये लेस लग के रेडी होगी। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही फिनिशिंग के साथ गुम सिलाई के साथ आस्तीन पर लेस अटैच कर दी है मैंने। तो आप भी इसी तरीके से आस्तीन पर दामन पर गुम सिलाई के साथ लेस लगा सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ। ये देखिए तो कैसी लगी आज की वीडियो आप लोगों ने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।